नमस्कार किसान सात्यों, स्वागत है आपका मेरे योटूब चैनल में, मैं आपका मित्र डॉक्टर आरेस राजबूद, आज की वीडियो में मैं आपके लिए मक्का की खेती से सम्मंदित कुछ जानकालियां दे रहा हूँ, तो मित्रो मक्का की जो फसल है, वो इस समय कई जगे पर हार्विष्टिंग भी होना स्टार्ट हो गई है, कई जगे पर अभी छोटी भी है, और ज्यादा तर अगर हम केसिस की बात करें, तो मक्का की जो फसल है, उसमें इस समय पर मंजली बन रही है और भूंटे बन रहे हैं जैसा कि मैंने आपको पिछली वीडियो में भी आपको बताया था कि जो मक्का की फसल है इसके लिए इस समय पे जो highly temperature जा रहा है इसमें गर्मी में हमारे लिए अपनी मक्का में नमी को अच्छी से बनाए रखना है नमी को अच्छे से बनाये रखने के लिए हमारे पास एक ही ओप्सन है कि हमारे लिए अपनी मक्का की फसल में सिचाई समय समय पेकल पे रहना है खेत में पानी की कमी नहीं होने देना है यह भी देखने को मिल रहा है कि कहीं कई लाइट की समस्या है यह कहीं इस परकार का चैलिंज है लोगों के सामने जहां पर फसल में पानी प्रापर नहीं लग पा रहा रहा है और फसल सूख रही है यह जो एक टाइम है यह बहुत ही पीग टाइम है इस समय पे अगर मक्या की जो फसल है उसमें पानी की कम ठी होती है तो सीधा उसका जो उत्रफद् सब्सका वह ihan ह Soonकि सब्सक्राइब तो मन्च जो बंटा बंता है उसके बीच में इसको हम उसका बिग्ञान कहा सकते हैं क्योंकि जो Pollen है, जो मंजल है उसके Pollen होता है Pollen जब मक्रा की जो भुंटा है उसके उपर वर्तिकाई होती है उन पर जब जब पॉलन गिलता है तब जाके दाने में दूर बनता है और दाना प्रोपर वो भरता है कि को हमको ये बिसेशा ध्यान रखना है ऐसे में नमी अगर नहीं ओगी तो हमारा जो भुंटे का साइस है गो डाउन रह जाएगा और नमी नहीं होगी तो प्रॉपर उसका पॉलिनेशन नहीं हो पाएगा थो जाहर सी बात है कि पॉलिनेशन डिश्टब होता है तो दाने में दूर्ज नहीं बनता है और दाने में के depend पाता है समय जगे जगे उसके स्कावडռ से उत्वसर पर पड़ता है और उत्पादन काफी मातरा में लोगों को कम भी ऐसे में देखें वो बिलता है तो वैसे तो किसान भाई सभी इस समय इस चीज़ों का ध्यान भी रखते हैं और जैसा हो पारा है वैसा अपने नमी भी लगा रहे हैं नमी के लिए सिचाईयां कर रहे हैं लगातर तो यह जरूरी भी है कि हमारे लिए तो आच्छे से ध्यान रखना चाहिए बाद बाद की यह है कि हमको सिचाई के साथ-साथ कुछ चीजों का और भी ध्यान रखना है क्योंकि इस समय जब घर्मी पर रही है और यह आखरी टायम होता है जब हम कोई भी नियूट्रियंट् एक जबावस्ता होती है उस समयते अगर हमको अच्छा काम करते है तो इस समयती को सखत्तों की कमी नहीं होने देनी जबेसक्टों में हम जिब्रेलिक एसिड़ के लिए भी ले सकते हैं जिब्रेलिक एसिड़ क्या करता है उससी रासा प्रम सा फायदा पर गड़त है है सलफर है और तुम्हारा जो आइरन है फेरस पगएरा इन सब्सक्राइब को जिंक वगएरा को ले सकते हैं कुछ ऐसे माइक्रो न्यूट्रेंट आ रहा है जिसमें की एक ही टाइट में आपको तीन चार फोर से तत्म मिल जाते हैं तो उनको हम ले सकते हैं कि मल्टी क्रॉब न्यूट्रेंट जो होते हैं उनको हम लगा सकते हैं और वो काफी उसका फायदा भी देखने को मिलता है है तो पिस नसाती हो ये मंका की जो फश्बस से समंदित मैं आपके लिए कुछ जानकारिएं गया आप के लिए जरूरी थी और ये लाफदायक रहें गी हैं तो और अब हिह हम आपके लीए कुछ और जानकारियां देते है जिसा की कि जिन खेतों में मक्का चोटी है यहां बात करें कि हम हम नहीं बना है लेकिन ववन्सक्राइब रही है कि मचली बनना हुट हुट हो गई है तो उन जगे में क्या करना है कुआ कि की ना सकने जो आप को मार्केट में मिल जाएंगे चाहें आप क्लोरोपारी फायस और साइपर मैथिन को ले लें चाहें आप प्रपनोफास को ले लें यह आपके सारी क्यूट ना सके हैं वह आपके क्यूटों का नींदां करने में काम आते हैं इसके साथ अगर हम चाहें तो इमामेक्टिन बेंजो एट आती है इसस्टेमेटिक का बीकाम करती है तो आहिछ कर्देख और आपके पॉधे के अंदर फ़फा उन्हें प्रवैंस कर जाती है जिससे कि आपका जो आपके लिए जब कीट नक्सान के ים पहुचाता था उपक्हें कि जब खाता है तो समय हमको यह वी कोईज़ लगाते हैं तो हमेंसा जो छरगाब वो साम के समेय पर करें साम के समय पर करने से सबसे बढ़ा फाइदा जो है वह यह मिलता है कि अगर हम कोई भी कीटना सको सुबह के टाइम लगाएंगे तो दूप्यार में जब धूप तेज पड़की है तो धूप में काफी हद तक उसकी जो पर्षेंटेज है वो डाउन हो जाती है और धूप की वजए से वह आपकी जो है उसका पूरता पौधी के लिए लाब नहीं मिल पाता है तो हम करते हैं कि वीडियो आपको अच्छी लगी होगी और वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो आप करता करके वीडियो को लाइक करें चैनल पर अगर कोई नए आए हैं तो वो चैनल को सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब करके बैल आइकन को जरूर दबाएं आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय रहते मिलती रहे और आपके लिए अच्छे-च्छी जानकारियां हम लेकर आते रहें किसान सातियों आपको लग रहा होगा कि मैं रेगूलर वीडियो नहीं बना पाता हूं तो उसके पीछे की एक कारण यह है कि हम लोगों के लिए ब्यस्ता जादा रहती है तो जैसे जैसे हमको कोई टॉपिक मिलता है हम वीडियो बनाते हैं आप लोग वीडियो को देखें और चैनल पर जुड़े रहें धन्वाद किसान साथ्यों जै हिंड बंडे मात्रम जै जवन जै किसान जै अन्दाता